वेलकम टू उत्रमन ओनलाइन क्लासिज चिप एसी के एकजाम 18 दिसमबर 2016 को हने वाला है और मैं आप लोगों के सामने कुछ इंपोर्टेंट्स को डिसकस करूंगा यह मेरा पहला वीडियो है और यह जो पहला कोस्टेंस का सिरीज है इसमें के हम लोग कुछ कुछ कोस्टेंस तो मैं समय को नहीं लेते भी कोस्टेंस पर डायट आता हूं देखिए पहला कोस्टेंस है कि महाभारत में जहारखंड को किस नाम से जाना जाता है महाभारत में जहारखंड को किस नाम से जाना जाता है देखिए पहला आप्शन है नाग देश दूसरा है गंधर्व देश तिसरा है पुंट्रिक देश, चोथा है कलींग देश, तो इसका options जो है, पुंट्रिक देश का जो options है, वही right answer है, यह जो होगा, यह पुंट्रिक देश अंसर होगा, तो अब हम लोग दूसरे questions पे जाते हैं, दूसरा questions है कि किरिंग बापला किस आदिवासी से समंदित है, कि थेया बापला का मतलब होता है साधी, जितने भी जनजाती हैं सबके अलग अलग साधियों के परकार हैं, तो इसमें देखी, बिरो जनजाती के दस साधियां हो मुख्यत हैं, तो उसमें से उद्रा उद्री बापला बोलो बापला है और भुमीज के जो साधी होते हैं वो आजजित विभावस में परचलीत होती है तो इसका एंसर है संधाल अप याद रखिएगा संधाल जन जाती है अब देखे उसी साधी से और एक कोस्टन से है अंधी और ओप जाते हैं चोथा कुश्टन से कि नागवंसी राजा नागवंसी राजा ने नवरतन नामक नाम का पंच मंजिला भवन का निर्मान कहां करवाया था देखे ऑप्सन है पाल कोट रातू दोइस्दा और नागवंसी के पार मैं थोड़ा साब बता देता हूं कि नागवंसी के जो सस्थापक हैं वो हैं फनी मुकुट्रा है जिन्होंने इसकी स्थापना की थी और नागवंस में इन्हें आदी पूरुस माना जाता है तो चलिए हम लोग अब पांचमे कोस्टन के और जाते हैं पांचमा कोस्टन हैं मलेर किस से समंदीत हैं देखे ये इंपोर्टन बह एक सरया पाहडिया की जो जन्जाती लोग है वो अपने आपको मलेर करते हैं ठीक है तो इसका मैन ओप्शन होगा आपका जो एंसर होगा वो सरया पाहडिया होगा बिरहो उरां और भूमीच यह नहीं होगा तो यह सरया पाहडिया होगा तो थैंक यू वाचिंग वाचिं को ऐसे ही लाएंगे आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा इस वीडियो को और कैसे लगा कॉमेंट जरूर कीजिएगा थैंक यू